जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आज के इस क्लास में आप जानेंगे मरांग गोम के जयपाल सिंह मुंडा के बारे में। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये कंटेंट होने वाला है और साथ ही साथ एक जिला के बारे में भी जानेंगे और ये जिला है लोहरदगा। लेकिन क्लास को शुरू करने के पहले बहुत ही महत्वपूर्ण बातें आप लोगों के लिए कि एपीजे अब्दुल कलाम जी ने कहा है कि मरने के बाद भी अगर आपको जीना है तो या तो पढ़ने लायक कुछ लिख जाना या फिर लिखने लायक कुछ कर जाना। तो इसी कथन के साथ क्लास को हम लोग शुरू करते हैं और जो क्लास मैं आज कराने वाली हूँ, ये जेपीएससी और jssc सीजीएल की तरह तैयारी कर रहे स्टूडेंट के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि जयपाल सिंह मुंडा से एक ना एक प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके पहले क्लास में आपने बिरसा मुंडा के बारे में जाना, कुछ खिलाड़ियों के बारे में जाना, तिलका मांझी के बारे में जाना और जिलों के बारे में जो आपने क्लास किया है उसमें आपने रांची के बारे में जाना, गुमला के बारे में जाना, खूंटी के बारे में जाना और आज आप लोहरदगा के बारे में जानेंगे और सिमडेगा आप लोग पढ़ चुके हैं। ये दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल का एक भाग है लोहरदगा और इसमें पाँच ज़िले आते हैं दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल में, रांची, सिमडेगा, गुमला, खूंटी और लोहरदगा। तो अंतिम बचा हुआ है लोहरदगा, तो आज की क्लास में आप करेंगे, लेकिन क्लास को शुरू करते हैं हम लोग जयपाल सिंह मुंडा से। देखिए ये जो चित्र आप देख रहे हैं दोस्तों, ये चित्र है जयपाल सिंह मुंडा का। चलिए अब हम लोग इनके डिटेल को जानते हैं कि आखिर इनका जन्म कहाँ हुआ था। तो इनका जन्म हुआ दोस्तों झारखंड का एक जिला खूंटी में। तो खूंटी के बारे में आपने पिछले क्लास में पढ़ा था, इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 2007 ईस्वी में और ये खूंटी नया बना हुआ जिला है। खूंटी में ही एक गाँव है जिसका नाम है टकरा गाँव। इसी गाँव में इनका जन्म हुआ था और डेट था दोस्तों तीन जनवरी और वर्ष था 1903 ईस्वी। 1903 के 3 जनवरी को झारखंड में एक ऐसे व्यक्ति का जन्म होता है जिनका नाम है जयपाल सिंह मुंडा और ये हॉकी के एक बहुत बड़े प्लेयर हैं और जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर झारखंड का नाम जो है वो रोशन किया था। तो खूंटी के टकरा गाँव से ये आए थे और इनका बचपन का नाम जो है वो है वेनंद पाहन। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि वेनंद पाहन कौन है? तो वेनंद पाहन जो है ये मरांग गोम के यानी कि जयपाल सिंह मुंडा का ही बचपन का नाम है वेनंद पाहन। इनको भी ईश्वर दास के नाम से भी जाना जाता है। जयपाल मिश्र ने इनका नाम रखा ईश्वर दास। सुकरा पाहन जो इनके सांस्कृतिक गुरु रहे और इनका पढ़ाई जो हुआ ये ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से हुआ 1922 ईस्वी में 1922 में इन्होंने एमए की जो पढ़ाई थी वो कहाँ से करी है? तो ये ऑक्सफोर्ड से उन्होंने एमए की पढ़ाई करी है।
1928 ईस्वी का वर्ष इनके जीवन का मोस्ट इंपॉर्टेंट और झारखंड के इतिहास के लिए अति महत्वपूर्ण ये वर्ष रहा दोस्तों। वो इसलिए कि ये 1928 ईस्वी में एम्स्टर्डम में एक खेल हो रहा था और इस खेल का नाम है ओलंपिक। इसी ओलंपिक खेल में जयपाल सिंह मुंडा ने हॉकी टीम का ये कैप्टन, हॉकी टीम का ये कैप्टन थे और स्वर्ण पदक भारत को इसी हॉकी टीम ने दिलाई थी। पहला स्वर्ण पदक भारतीय हॉकी टीम को 1928 ईस्वी में मिला था और ये एम्स्टर्डम में हो रहा था और इसी का जो कप्तान थे वो जयपाल सिंह मुंडा थे। और जब आप स्पोर्ट्स के बारे में झारखंड के पढ़ते हैं तो इस खेल की शुरुआत ही यहीं से होती है 1928 ईस्वी से। तो ये वर्ष जयपाल सिंह मुंडा से संबंधित ये वर्ष आप लोगों को एकदम याद कर जाना है, रट जाना है। यदि आप मेरे नोट्स लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर संपर्क कीजिए double nine zero five nine one seven five one six. और ये नोट्स जो होते हैं मेरे, ये पेड होते हैं दोस्तों, और लेकिन ये जो क्लासेस मैं अभी आपका ले रही हूँ टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी जिसका नाम है स्टडी विथ Smriti jpsc, आप वहां से भी ले सकते हैं। नोट्स मेरे पेड है, आप इसको ले सकते हैं। चलिए 1928 ईस्वी में तो ओलंपिक का खेल था और जिसमें स्वर्ण पदक मिला था और इसके कैप्टन रहे थे जयपाल सिंह मुंडा। वर्ष आता है 1934 से 37। ये बहुत सारे अलग-अलग कॉलेज में ये प्रोफेसर भी रह चुके हैं, जैसे कि माफ कीजिएगा प्रधान अध्यापक भी रह चुके हैं। Achievement, achieve, achievement college of commerce, इसके भी ये प्रधानाध्यापक रहे हैं। गोल्डकास्ट पश्चिम अफ्रीका, ये सब अलग-अलग कॉलेजेस के स्कूल के ये प्रधानाध्यापक रहे हैं। वर्ष आता है उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ उनचालीस, नाइनटीन हंड्रेड थर्टी नाइन में। ये देखिए अब इनका जो प्रवेश हुआ जयपाल सिंह मुंडा का, अब इनका प्रवेश हुआ भारत की राजनीति में और उस समय में झारखंड राज्य निर्माण आंदोलन की शुरुआत हो चुकी थी। वर्ष था 1912 ईस्वी में स्टूडेंट क्रिश्चियन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हो गई थी और उसके बाद अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग मांग हो रहे थे कि आदिवासियों की, मतलब जो आदिवासियों के हित के लिए या आदिवासियों के अलग-अलग बहुत सारे, अ, संगठन बन रहे थे। और उसी समय में आदिवासी महासभा एक संगठन बना था और इसके अध्यक्ष बनाए गए थे कौन, 1939 ईस्वी में ये थे जयपाल सिंह मुंडा। कई छोटे-छोटे संगठन मिलकर के एक महासभा का निर्माण किया गया था और ये आदिवासी महासभा के जो अध्यक्ष थे उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में ये जयपाल सिंह मुंडा को बनाया गया। देखिए दोस्तों, जयपाल सिंह मुंडा ही एक ऐसे व्यक्ति थे, प्रथम ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने बृहद स्तर पे बहुत बड़े पैमाने पर एक अलग झारखंड की मांग रखी थी और ये पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने ये मांग रखी कि एक अलग झारखंड होनी ही चाहिए और इसकी शुरुआत होती उन्नीस ईस्वी में जब इन्होंने आदिवासी महासभा की अध्यक्षता करी थी, बृहत्तर झारखंड की इन्होंने मांग रखी और 1950 का समय आ जाता है, इनको ऐसा एहसास हुआ कि अब एक झारखंड पार्टी का गठन करना है और इन्होंने एक पार्टी बनाई है जिसका नाम रखा इन्होंने, क्या नाम रखा? इसका नाम था दोस्तों झारखंड पार्टी। क्या नाम था इसका? तो इसका नाम रखा गया झारखंड पार्टी। वर्ष आता है दोस्तों उन्नीस ईस्वी का और इस समय में संविधान सभा के सदस्य जो हैं जयपाल सिंह मुंडा को उन्नीस ईस्वी में संविधान सभा का सदस्य बनाया गया और उन्नीस आते आते इनका जो झारखंड पार्टी था उसका विलय कांग्रेस में हो जाता है। तो ये प्रश्न आपसे कैसे यहाँ से पूछा जा सकता है कि झारखंड पार्टी का विलय कांग्रेस में किस वर्ष हुआ था? तो ऐसे प्रश्न अगर पूछे जाएँ तो ऐसे ही आपका आंसर करना है वर्ष कौन सा है? तो उन्नीस ईस्वी में आपसे प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि आदिवासी महासभा की अध्यक्षता जयपाल सिंह मुंडा ने किस वर्ष की थी? तो आदिवासी महासभा की अध्यक्षता 1939 में जयपाल सिंह मुंडा ने की थी। झारखंड पार्टी का गठन जयपाल सिंह मुंडा ने किस वर्ष किया था? तो झारखंड पार्टी का गठन 1950 ईस्वी में किया था। ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि निम्न में से झारखंड के वो कौन से व्यक्ति थे जिनको संविधान सभा में एक सदस्य बनाया गया था? तो ये हो जाएगा जयपाल सिंह मुंडा। ये संविधान सभा के सदस्य भी बनाए गए थे। देखिए, जयपाल सिंह मुंडा की पत्नी जो थी, इनका नाम था प्रथम पत्नी, पहली पत्नी, इनका नाम था तारा मजूमदार। और इनकी दूसरी पत्नी जो थी, इनका नाम हुआ जहां आरा। और इनका ये सांसद भी रहे थे दोस्तों। और ये कहाँ के सांसद थे? तो ये खूंटी के सांसद भी रहे हैं। कब से कब तक? तो उन्नीस सौ बावन से लेकर के 1970 तक ये खूंटी से सांसद भी रहे हैं। 1970 20 मार्च को आते आते इनकी मृत्यु हो जाती है दोस्तों, इनका देहांत हो जाता है। और जहां तक मुझे याद है, इनका देहांत दिल्ली में होता है ब्रेन हैमरेज के कारण 1970 ईस्वी में जयपाल सिंह मुंडा का देहांत हो जाता है। तो आपने बहुत सारी बातें आपने जयपाल सिंह मुंडा से संबंधित पढ़ी हैं। तो आपने वर्ष कौन सा पढ़ा? तो वर्ष पढ़ा 1903। इसमें आपने क्या पढ़ा था? तो इस समय में इनका जन्म हुआ था। वर्ष पढ़ा इनसे संबंधित 1922। इन्होंने एमए में एडमिशन लिया था कहाँ पर? तो ऑक्सफोर्ड में। ऑक्सफोर्ड में इन्होंने पढ़ाई किया था। फिर आपने वर्ष पढ़ा 1928। इस समय में क्या हुआ था? तो इस समय में उन्होंने हॉकी प्रतियोगिता में पार्टिसिपेट किया था। कहाँ पर? तो ओलंपिक में। और ये कहाँ हो रहा था? नीदरलैंड में हो रहा था। और इस समय में इनको स्वर्ण पदक इन्होंने हॉकी को दिलाया था। फिर आपने इसके बारे में क्या पढ़ा कि उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में आदिवासी महासभा का ये अध्यक्षता कर रहे थे और अध्यक्ष बने थे ये। फिर आपके आपने वर्ष पढ़ा कौन सा? तो आपने वर्ष पढ़ा दोस्तों कौन सा? तो 1950 ईस्वी और इस समय में इन्होंने झारखंड पार्टी का गठन किया। फिर आपने वर्ष पढ़ा दोस्तों कौन सा? तो वर्ष था उन्नीस ईस्वी और उन्नीस ईस्वी में इन्होंने क्या किया? तो उन्नीस ईस्वी में कांग्रेस में झारखंड पार्टी का विलय हो गया। फिर आपने वर्ष पढ़ा दोस्तों उन्नीस सौ बावन से लेकर के 1970 का तो 1970 ईस्वी तक का इस समय में ये सांसद रहे दोस्तों खूंटी से। फिर आपने वर्ष पढ़ा 1970 का तो इस समय में आपने पढ़ा कि इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये आप लोगों को याद रखना है ये सारे वर्ष, और यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जा सकते हैं। और आप लोग किन के बारे में पढ़ रहे हैं? तो आप लोग जयपाल सिंह मुंडा के बारे में पढ़ रहे हैं, और इनको कहा जाता था मरांग गोमके के नाम से जाना जाता था, और इनको वेनंद पाहन के नाम से भी जाना जाता था, ईश्वर दास के नाम से भी इनको जाना जाता था। अलग अलग इनके बहुत सारे नाम हुए। और इनको दोस्तों अब इसके बाद हम लोग जानेंगे दोस्तों एक जिला के बारे में, और वो जिला कौन सा है? तो ये है लोहरदगा जिला। तो चलिए अब इसके बाद हम लोग लोहरदगा के जिला के बारे में जानेंगे। तो आइए आज की क्लास में हम लोग लोहरदगा के बारे में जानते हैं। देखिए लोहरदगा जिस प्रमंडल में स्थित है ये है दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल। इसके पहले आपने पढ़ लिया है रांची के बारे में, खूंटी के बारे में, सिमडेगा के बारे में, गुमला के बारे में, लेकिन कुछ और भी इंफॉर्मेशन बस दो मिनट का समय दीजिएगा, दो मिनट के बाद फिर से क्लास को कंटिन्यू करेंगे। थोड़ा सा आप जान लीजिए, ये दिव्या शिकरवार ने फर्स्ट रैंक हासिल किया यूपीपीएससी में, अनअकैडमी से ये तैयारी कर रही थी। अगर आपको बीपीएससी का तैयारी करना है तो बेस्ट जो प्लेटफॉर्म है वो अनअकैडमी है, यहाँ से आप बीपीएससी का बैच ले सकते हैं। सिक्सटी नाइन बीपीएससी का nine thousand seven hundred forty nine का बैच है, ये थ्री इयर्स का, ये ट्वेंटी फोर मंथ्स का लेते हैं तो एक साल का आपको फ्री मिलता है। सेवनटीन बीपीएससी को आपने टारगेट किया है तो seven thousand four hundred ninety nine का बैच है, दो साल का ये बैच है। अगर आपको अचीवर्स 2.0 बैच लेने हैं बीपीएससी के two two thousand three hundred ninety nine के, अगर आप बीपीएससी का या फिर कोई भी सब्सक्रिप्शन अनअकैडमी पे लेते हैं तो आप मेरा ये कोड यूज कर सकते हैं S M R I T I Smriti one zero ten, तो आप इस कोड को यूज करके आप जो है डिस्काउंट ले सकते हैं। चलिए अब हम लोग सेवेंटी सिक्सटी नाइन बीपीएससी का प्रीलिम्स का बैच है two thousand two hundred forty nine का। एनसीईआरटी का अगर आप बैच लेना चाहते हैं तो ये भी ले सकते हैं, ये one thousand two hundred ninety nine का है, लेकिन one thousand one hundred sixty nine में ये हो जाएगा आपका। बीपीएस सत्तरवां बीपीएससी का बैच है प्रीलिम्स मेंस का three thousand nine hundred fifty nine का। अगर आप राहुल सर के पॉलिटी के बैच लेना चाहते हैं टू सिक्सटी नाइन का आकृति मैम का। साइंस एंड टेक्नोलॉजी का बैच सेवन नाइनटी नाइन का है। डेली का करंट अफेयर्स हो रहा है अनअकैडमी पर, अनअकैडमी के बीपीएससी के प्लेटफॉर्म पर।
प्लस फीचर है इसमें दोस्तों, बहुत सारे लाइव क्लासेस आपको मिलते हैं, टॉप एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलता है, पीडीएफ आपको मिलते हैं यहाँ पर। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग लोहरदगा के बारे में जानते हैं। आपको बताना है कि लोहरदगा जिला जो है ये झारखंड का एक ऐसा जिला, यहाँ पर तो मैप में नहीं लगा पाई हूँ, देखिए लोहरदगा ये किन किन जिलों के साथ ये सीमा साझा करता है, ये इसके बारे में हम लोग जानते हैं। जैसे कि आपने पिछले क्लास में ये पढ़ा था, यहाँ पर इसी मैप से हम लोग काम चलाते हैं, तो आप लोग परेशान मत होइएगा, मैं आपको बता देती हूँ किन किन जिलों के साथ ये लोहरदगा जो है ये सीमा साझा करता है। जैसे आपने पिछले क्लास में खूंटी के बारे में पढ़ा था ना कि वो किसी भी राज्य के साथ सीमा नहीं लगाता है, तो लोहरदगा किसी राज्य के साथ सीमा नहीं लगाता है। ये सीमा लगाता है तो किसके साथ? जिलों के साथ। तो किन किन जिलों के साथ ये सीमा लगा रहा है? तो लोहरदगा जो है ये लातेहार के साथ सीमा लगाता है, लोहरदगा गुमला के साथ सीमा लगाता है, लोहरदगा रांची के साथ ये सीमा लगा रहा है, और लोहरदगा जो है ये लातेहार, गुमला, रांची इन सब के साथ ये सीमा लगा रहा है। तो ये इसके सीमा हो गई। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसका मुख्यालय जानते हैं कि इसका मुख्यालय कहाँ है। तो लोहरदगा का मुख्यालय दोस्तों लोहरदगा में ही है। कुछ इंपॉर्टेंट प्लेस जो है लोहरदगा का, इसके बारे में जाने। देखिए दोस्तों यहाँ खाकपरता मंदिर है, ये लोहरदगा का खाकपरता मंदिर जो कि आप देख रहे हैं, खाक पर खाकपरता मंदिर ये लोहरदगा का है, जो चित्र आपके सामने है। यहाँ के विधायक हैं सुदर्शन सुदर्शन भगत, नहीं माफ कीजिएगा सांसद हैं सुदर्शन भगत, और ये बीजेपी से हैं। सुदर्शन भगत बीजेपी से हैं, बावन वर्ष की उम्र के हैं और ये बीजेपी से हैं और ग्रेजुएट हैं सुदर्शन भगत। चलिए कुछ और भी चीजें जो लोहरदगा से संबंधित हैं। यहाँ पे अनुमंडल की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर दोस्तों एक अनुमंडल है, और ये कौन सा अनुमंडल है? तो अनुमंडल है ये लोहरदगा अनुमंडल है। यहाँ पर वर्तमान में कितने प्रखंड हैं? तो यहाँ प्रखंडों की संख्या है सात। कितने प्रखंड है? तो सात प्रखंड है यहाँ पर। ये शिव मंदिर है लोहरदगा का, ये शिव मंदिर है, ये पर्यटन स्थल है लोहरदगा का। ये अखिलेश्वर धाम है, लोहरदगा में ही आपको ये धाम मिलेगा। क्या नाम है इसका? अखिलेश्वर धाम। जो चित्र आपके सामने है ये अखिलेश्वर धाम का चित्र है। और लोहरदगा का क्षेत्रफल कितना है? क्षेत्रफल की बात की जाए तो एक हजार पांच सौ दो किलोमीटर स्क्वायर। जनसंख्या के आधार पर लोहरदगा जो है ये सबसे छोटा जिला है। लोहरदगा सबसे छोटा है जनसंख्या के आधार पे।
अखिलेश्वर मंदिर कहाँ मिलेगा? तो ये यहीं पर लोहरदगा में मिलेगा। अखिलेश्वर मंदिर कहाँ है? तो ये लोहरदगा में है। यहाँ पर जो इसका लोकसभा क्षेत्र है वो कौन सा है? ये लोकसभा क्षेत्र लोहरदगा ही है। इसका लोकसभा क्षेत्र लोहरदगा है। यहाँ पर कौन कौन से खनिज मिलते हैं? अगर आप लोहरदगा जाइएगा तो आपको खनिज कौन सा मिलेगा? तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या मिलेगा? तो बॉक्साइट मिलेगा। याद रखिएगा कौन सा खनिज? तो यहाँ पर बॉक्साइट मिलेगा और साथ में आपको क्ले मिलेगा, ठीक है। और बॉक्साइट के लिए यहाँ जो खान आपको मिलेगी वो कौन सी खान है? मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है नाम को, तो ये है बगड़ू की खान। बगड़ू की खान कहाँ है? तो ये दोस्तों लोहरदगा में। किस खनिज के लिए इसे जाना जाता है? तो इसको बॉक्साइट के लिए जाना जाता है। रांची में, रांची के बारे में जब आपने पढ़ा था, वहां आपने पढ़ा था कि मुरी नाम का एक जगह है रांची में, यहाँ पर एल्युमिनियम का फैक्ट्री है, एल्युमिनियम बनाने का। और इसी मुरी में दोस्तों जहां पर एल्युमिनियम बनाया जाता है तो इसमें कच्चा माल आपको कहाँ से मिलता है? तो ये जो बगड़ू की खान आपने पढ़ी है तो यहाँ से कच्चा माल जो है ये मुरी के एल्युमिनियम फैक्ट्री में जाता है। अखिलेश्वर धाम कहाँ है? तो ये लोहरदगा में। प्रत्येक वर्ष स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो 18 मई को मनाया जाता है। और वर्ष कौन सा है दोस्तों? तो ये वर्ष हो जाता है कौन सा? तो ये हो जाता है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। स्थापना वर्ष कौन सा है लोहरदगा का? उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी। और डेट कौन सा है? तो 18 मई। इसको भी याद रखेंगे किस डेट को इसकी स्थापना हुई थी और कौन से वर्ष में इसकी स्थापना हुई थी। तो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में, डेट था 18 मई का। तो ये हो जाएगा दोस्तों ये लोहरदगा से संबंधित ये सारी चीजें। यहाँ पर दोस्तों एक झरना है और लावा पानी झरना, तो आपसे ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि लावा पानी झरना कहाँ पर स्थित है? तो लावा पानी झरना कहाँ पर है आपको मिलेगा? तो ये आपको लोहरदगा में ही मिलेगा, लावा पानी झरना लोहरदगा में। तो आज की क्लास में दोस्तों बस इतना ही। अब हम लोग कल की क्लास में कुछ जिलों के बारे में भी जानेंगे और प्रमुख व्यक्तित्व के बारे में जानेंगे। तो कल की क्लास में हम लोग इसके इसको हम लोग पूरा डिटेल में करते हैं। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।